मैं अंजू बाला Mindhypnotist channel Cyprus से। मुझे किसी ने क्वेश्चन किया है कि मैडम मेरे विचारों में क्रोध बहुत है, गुस्सा बहुत है, मैं अपने गुस्से को, अपने क्रोध को कैसे कंट्रोल करूँ? तो पहली बात तो ये है कि हम लोगों के विचारों में गुस्सा हम अपनी आदतों की वजह से बना लेते हैं। शुरू शुरू में हम लोग क्या करते हैं कि हमें पता होता है कि हमें कहाँ गुस्सा करना है और कहाँ गुस्सा नहीं करना। जैसे कि मान लो हमें कहीं हम जॉब करते हैं, किसी ऑफिस में जॉब करते हैं, हमारे किसी सीनियर ने या किसी बॉस ने हमें डांट दिया तो हम उस पर कभी गुस्सा नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि हमें पता है कि अगर हमने यहाँ पे गुस्सा किया तो हमारा नुकसान होगा। और अगर किसी जूनियर ने हमें डांट दिया तो हम फट से उस पर गुस्सा करते हैं। क्यों? क्योंकि हमें पता है ये हमारा कुछ नुकसान नहीं कर पाएगा, यहाँ हमें कोई भी नुकसान नहीं होगा। इसलिए शुरू शुरू में तो हम सोच समझ के क्रोध करते हैं। क्या करते हैं, बाहर का गुस्सा जाके घर पे निकालते हैं। धीरे धीरे क्या होता है, वही हमारी एक हैबिट सी बन जाती है, आदत सी बन जाती है कि हमें हर बात पे, छोटी बात हो बड़ी बात हो, गुस्सा आना शुरू हो जाता है, क्योंकि हम लोगों ने अपनी आदत बना ली है और पता है कि गुस्सा कर, आदत भी बन जाएगी, लेकिन फिर भी हमें पता है गुस्सा कहाँ करना है और कहाँ नहीं करना। इसलिए सबसे पहला सवाल तो यही है कि हमें क्या करना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए कि जब भी कोई ऐसी, ये तो है नहीं कि ज़िंदगी में कुछ ऐसा नहीं होगा जिससे हम हर्ट नहीं होंगे। जब हर्ट होंगे तो नेचुरली है कि हमारे स्वभाव में, हमारी नेचर में थोड़ा सा क्रोध आना संभव है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें उस सिचुएशन को समझने की कोशिश करनी है। गुस्सा करने की बजाय उसे देखना है कि क्या वजह है ये हालात हमारे सामने पैदा हुए। उसमें अगर ऐसा होगा कि जब हम ये सोचेंगे कि ये क्यों हुआ, तो हमारा गुस्से से ध्यान हटके उसको हल करने पे हमारा टाइम जो है उसको हल करने पे लग जाएगा और उसका कुछ ना कुछ हल निकलेगा। लेकिन अगर हम बिना सोचे समझे उस पर क्रोध करेंगे, गुस्सा करेंगे, तो उसका असर क्या होगा कि वो काम बनने की बजाय पहले से थोड़ा बिगड़ा है और बिगड़ जाएगा। इससे बेटर है कि जब भी आपको गुस्सा आए या आपको लग रहा है कि ये काम गलत हो गया है, इसे अब क्या करें, गुस्सा करने की बजाय उसे सुधारिए, उसे अपने दिमाग में ये चीज़ लाइए, ये सोचिए कि इस काम को कैसे करें, क्यों ये हालात पैदा हुए, क्यों ये सिचुएशन हमारे लिए खड़ी हो गई, उसे उससे निकलने की कोशिश कीजिए। जब ऐसा करेंगे आपका ध्यान उस तरफ बटेगा तो आपको गुस्सा कभी नहीं आएगा। और कोशिश कीजिए कि जब भी आपको गुस्सा आता है, जब भी आपको लगता है कि मेरे स्वभाव में थोड़ा सा क्रोध आ रहा है, आप क्या कीजिए, उस जगह से थोड़ी देर के लिए हट जाइए।
थोड़ी जगह, थोड़ी देर के लिए वहाँ से हट जाइए, ताकि आपका मन किसी और जगह पे लगेगा तो वो चीज़ आपको समझने में टाइम लगेगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि आपको एकदम से न तो सोचने का टाइम मिलेगा, बस गुस्सा आ जाएगा। और कई लोग क्या करते हैं कि गुस्से में अपना बहुत सारा नुकसान कर लेते हैं और बाद में बहुत पछतावा होता है कि ये मैंने क्या कर दिया, लेकिन वो जो नुकसान है वो वापस नहीं होता, जो हो गया वो हो गया। इसलिए कोशिश कीजिए कि अपने क्रोध पर नियंत्रण रखिए। आपको बहुत गुस्सा आता है, वो काम कीजिए जो आपको अच्छा लगता है। उससे क्या होगा कि आपका मन शांत होगा, आपका क्रोध शांत होगा। आपको जो अच्छा लगता है वो कीजिए। आपको गाना सुनना अच्छा लगता है, गाने सुनिए। आपको बुक्स पढ़ना अच्छी लगती है, बुक्स पढ़िए। उससे धीरे धीरे मेडिटेशन कीजिए। उससे धीरे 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 आपके स्वभाव में जो है गुस्सा जो है वो कम होना शुरू हो जाएगा। बाकी ज़्यादा तो क्या बोलूँ, गुस्सा करना ना करना हमारे अपने हाथ में है। अगर हम उस हालात को समझ लें, उस हालात को धीरे से समझ के उस हालात का सामना करते हैं तो हमें कभी गुस्सा नहीं आता। और अगर हम बात सुनते ही गुस्से में आ जाते हैं तो वो तो अपने हाथ की बात है ना कि हमें उस बात पे गुस्सा करना है या उस सिचुएशन से निकलना है, उस बात से निकलना है, उसका कोई हल निकालना है। ये सब चीज़ें हमारे हाथ में हैं। इसलिए क्रोध किसी भी समस्या का हल नहीं है। अगर आपको किसी भी समस्या का हल करना है, शांति से जीवन बिताना है, तो उस चीज़ से निकलिए और अपने मन को शांत कीजिए। जो आपको अच्छा लगता है, अपने फ्री टाइम में जितना दस मिनट, पाँच मिनट जितना भी टाइम आपको मिलता है, आप अपने मनपसंद काम को कीजिए। उससे क्या होगा, आपके स्वभाव में धीरे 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 आपकी नेचर बदलती जाएगी और आपको क्रोध आना बंद हो जाएगा। मैं ये नहीं बोलूँगी कि बिल्कुल ही क्रोध नहीं आएगा, क्योंकि हमारी ज़िंदगी में बहुत कुछ ऐसा हो जाता है कि कभी-कभी हम लोग उससे निकल नहीं पाते और बहुत क्रोध आ जाता है, बहुत गुस्सा आ जाता है। मैं ये नहीं बोलती कि मुझे गुस्सा नहीं आता, मुझे भी बहुत गुस्सा आता है कभी-कभी, लेकिन मैं क्या करती हूँ, अगर जब मुझे गुस्सा आता है मैं थोड़ी देर के लिए उस जगह से हट जाती हूँ या कुछ ऐसा करने लग जाती हूँ कि जो मेरा ध्यान उस चीज़ से हटा के अलग जगह ले जाए, और मैं थोड़ी देर के लिए जब मेरा मन शांत हो जाता है फिर उस चीज़ के बारे में सोचती हूँ तो मुझे उस चीज़ में गुस्सा नहीं आता। मैं उस न उस चीज़ का कुछ न कुछ हल निकालने की कोशिश करती हूँ। तो अगर आपको मेरी बात अच्छी लगी हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।